नमस्कार आप देख रहे हैं विहारी न्यूज और आपके साथ मैं हूँ शिवानी जैसा कि राज्य में पिछले कुछ दिरों से दक्षनी पश्मी मौनसुन पुरे बिहार में सक्रिय है जिससे लोगों को लगातार मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है पिछले 24 घंटे में राजे के दक्षनी पुर्वी शैत्र के कई जगों पर थोड़ी बहुत बारिश भी हुई है वहीं बाकाजिले के बिलहर में पिछले 24 घंटे में सबसे ज़ादा बारिश 8 सेंटीमीटर दर्ज की गई है और कई जीलों के कई जगों पर वज़रपाद भी हुआ पूरे राजेभर का पिछले 24 घंटे का अधिकतम तापमान 36.7 डिगरी दर्ज किया गया है और आने वाले 2-3 दिनों में तापमान में मौसम विभाग द्वारा कोई भी बदलाव होने की संभावना नहीं जताए गई है और आएए अब देखते हैं अगले 3 दिन 7, 8 और 9 जुलाई को कैसा रहेगा राजेभर में मौसम का हाल बात करें उत्तर पश्मी बिहार के जिले पश्मी चमपाडन सिवान, सारन, पुर्वी चमपाडन और गोपाल गंज की तो 7 और 8 जुलाई को इस चमपाडन और वेस चमपाडन के लिए मौसम विज्ञान केंद्र ने औरेंज अलर जारी किया है यहाँ वजरपात और गरज के साथ बिजली और तेज बारिश होने के आसार हैं 9 जुलाई को एकाथ जगों पर वज़रपात होनी की संभावना है, बाकी के जिले के अधिकतर जगा पर हलकी बारिश की भी संभावना जताए गई है वही 9 जुलाई को इन जिलों के कुछ ही जगों पर बारिश होगी, बाकी के अगले दो दीनों में मौसम में कुछ परिवर्तन देखने को मिल सकता है बात करें उत्तर मध्य बिहार के जिले सितामडी, मधुबनी, मुझफरपूर, दर्भंगा, वैशाली, शिवहर और समस्तिपूर की तो 7 जुलाई को यहां भी हलकी बारिश की संभावना है जो की इन जिलों के कई जगों पर होगी आच और 9 जुलाई को इन जिलों के लगभग सभी जगों पर तेज बारिश होने के आसार है जिसके लिए मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी किया है वही अगले दो दिनों में मौसम में थोड़ा परिवर्तन देखने को मिल सकता है उत्तरपुर बिहार के जिले सुपॉल, अरणिया, किश्वन, गंज, मधेपूरा, सहरसा और पुर्णिया जिले के कुछ जगों पर आने वाले तीन दिनों तक वज़रपाद, गरज के साथ बिजली और तेज बारिश की संभावना है यहां आपको खत्रा देखनी को मिल सकता है जिसके लिए मौसम, विज्ञान, केंद्र, पटना, द्वाड़ा और इन्ज अलर्ट जारी किया गया है बाकी के जगों पर हलकी बारिश की संभावना है दक्षिन पशिम, बिहार के जि सिर्फ हलकी बारिश होने की संभावना है उसके अगले दो दिनों में मौसम में कुछ पडिवर्तन देखने को मिल सकता है दक्षिन मध्य बिहार के जिले पटना, गया, नालंदा, शेकपूरा, नवादा, बेगुसराय और लखी सराय में 7, 8 और 9 जुलाई को इनके कई जग परतेज बारिश की संभावना जताए गई है जिसके लिए बौसम फिवाग द्वारा यलो अलर्ट भी जारी किया गया है साथ ही कुछ जगों पर सिर्फ हलकी बारिश होने की संभावना है दक्षिनपुर, विहार के जिले, कटिहार, भागलपुर, बाक्का, जमुई, मुं खासतोर पर आसधारी पटना और आसपास के इलागे की बात करें तो यहां उमसभरी गर्मी और तल्ख सूरज की केड़ने लोगों को परिशान कर सकती है साथ ही कुछ रगों पर हलकी बारिश की संभावना है ये मौसम पुडवानुमाद पटना मौसम विज्यान केंद्र द्वारा जारी किये गए हैं आज के लिए बस इतना ही मौसम की जानकारियों के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूज धन्यवाद